Hello my dear learners, I hope you all are fine and doing very well at your home. अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं और ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो I must tell you कि आप क्लास थ्री पे हैं, आप क्लास थ्री देख रहे हैं फ्री Spoken English Course का। इससे पहले मैंने दो क्लासेस लिए हुए हैं। एवरी वेंसडे एंड सैटरडे को मैं एक वीडियो अपलोड करती हूँ जिसमें मैं आपको इंग्लिश सिखाने की कोशिश करती हूँ। ठीक है, तो आप अगर मेरे इस सफ़र में मेरे साथ रहेंगे, almost thirty lectures will be there for this course. अगर आप लोग मेरे सफ़र में, इस मेरी इस जर्नी में आपके साथ मेरे साथ रहेंगे तो आप एट द एंड अच्छे से इंग्लिश बोलना सीख जाएंगे। तब हम इंग्लिश कॉन्वर्जेशंस करेंगे। ओके, तो अभी भी मुझे बहुत सारे व्यूअर्स, बहुत सारे मेरे लर्नर्स जो है कमेंट करके बताते हैं कि हमने एक्टिविटी शीट किया हुआ है, हमने आपका वीडियो देखा हुआ है, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। ये टॉपिक सीखने के बाद आप मैक्सिमम सेंटेंसेस अच्छे से बना पाओगे, मतलब आपके जो मिस्टेक्स करने के चांसेस हैं वो एकदम मिनिमाइज हो जाएंगे। बहुत सारे मिस्टेक्स, अभी भी मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ तो मुझे मिस्टेक्स दिखते हैं, बट मैंने वो मिस्टेक्स करेक्ट नहीं किए क्योंकि आज का जो टॉपिक है उससे ऑटोमेटिकली आपके मिस्टेक्स करेक्ट हो जाएंगे। आपको समझ में आएगा कि एक करेक्ट सेंटेंस फ्रेम करने के लिए हमें क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, क्या चीज़ें हमें इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो आज हम कॉम्बिनेशंस करेंगे। लेक्चर वन और लेक्चर टू में मैंने आप लोगों को बेसिक्स सिखाए थे कि एक सेंटेंस स्टार्ट कैसे होता है, एक सेंटेंस में, अ, क्या सब्जेक्ट क्या रोल प्ले करता है, then verb क्या रोल प्ले करता है, ठीक है, और ऑब्जेक्ट क्या रोल प्ले करता है। Then एक सब सेंटेंस बनाने के लिए हमें, जैसे मैंने आपको बताया कि सब्जेक्ट और वर्ब की ज़रूरत पड़ती है, तो वो सब्जेक्ट और वर्ब के कॉम्बिनेशंस क्या हैं, कौन से सब्जेक्ट के साथ कौन सा वर्ब लगता है, क्या कॉम्बिनेशंस है, अगर ये हमें पता होगा तो ही हम सेंटेंस इजीली फ्रेम कर पाएंगे या करेक्टली फ्रेम कर पाएंगे। अगर मैं ऐसा बोलती हूँ कि I are a good girl, तो क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? नहीं, ये सेंटेंस करेक्ट नहीं है। सब्जेक्ट I है, वर्ब are है। अब मैंने सब्जेक्ट भी डाला, वर्ब भी यूज़ किया, then to my answer is incorrect. Why so? Because मैंने जो वर्ब यूज़ किया सब्जेक्ट के साथ वो गलत कॉम्बिनेशन था। आई के साथ कभी आर नहीं आता है, आई के साथ एम आता है। I am a good girl, तो मेरा आंसर इज करेक्ट, तो मेरा सेंटेंस is correct. Okay, तो आज मैं आप लोगों को वही कॉम्बिनेशंस ही सिखाने वाली हूँ। ये देखिए, कॉम्बिनेशंस ही सिखाने वाली हूँ, कौन से सब्जेक्ट के साथ कौन सा वर्ब होता है। अगर आपने अभी तक नोटबुक्स नहीं बनाए हैं तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि आपको नोटबुक्स बना लेने चाहिए, क्योंकि अगर आप नोटबुक्स बनाते हो तो कोई भी टॉपिक, कोई भी कॉन्सेप्ट आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहना है।
अगर आपको कोई लॉन्ग टर्म तक कॉन्सेप्ट याद रखना है तो नोटबुक बनाना इज़ कंपलसरी. मैं नोट्स आपको सारे प्रोवाइड कर रही हूँ टेलीग्राम चैनल पे। अगर आपने टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर लीजिए। वन मोर थिंग स्टूडेंट्स, ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलूँगी, ये जो मैं डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियोज़ ला रही हूँ, कभी मैं आप लोगों को हिंदी टू इंग्लिश कॉन्वर्जेशन के वर्ड्स सिखा रही हूँ, कभी स्मार्ट वर्ड्स सिखा रही हूँ, ठीक है, तो कभी मैं आप लोगों को एक्टिविटी शीट सॉल्व करवा रही हूँ, एक्टिविटी शीट प्रोवाइड कर रही हूँ। ये सारी जो स्टेप्स हैं, इन स्टेप्स में बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगते हैं, ये बात आप लोगों को भी पता है। But I love taking efforts for you people and in return I want one thing from you कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम लोगों को इस चैनल के पास जोड़िए या इस कोर्स के पास जोड़िए। इस कोर्स के साथ अगर आप जोड़ते हैं ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को तो I also get motivated to teach you even in a more better way. Okay, so let's get started with today's video. मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे वीडियोस हेल्प कर रहे हैं और आप ये हेल्प दूसरों को, दूसरों तक भी पहुँचाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जैसे अगर मैं किसी बारे में बात कर रही हूँ, अगर मैं मेरे बारे में बात कर रही हूँ, अगर मैं आपके बारे में बात कर रही हूँ, या मैं किसी और थर्ड पर्सन के बारे में या दूसरे व्यक्ति या वस्तु के बारे में अगर मैं बात कर रही हूँ, तो मैं या तो अभी के बारे में बात करूँगी, मतलब इस टाइम पे बात करूँगी, या तो जो हो चुका है उसके बारे में बात करूँगी, ठीक है, या जो आने वाला है उसके बारे में बात करूँगी। जैसे अगर मैं बोल रही हूँ कि मैं अब पढ़ा रही हूँ, right now I am teaching, या मैं कल बोलूँगी कि मैं कल पढ़ा रही थी, या कल मैं पढ़ाने वाली हूँ, तो मैं मेरे बारे में बता रही हूँ कि मैं क्या करने वाली हूँ। बट टाइम कौन सा, या तो आज का, या तो आने वाले कल का, या तो बीते हुए कल का। तो तीन पार्ट्स में या तीन समय में हमारा काम होता है, हमारी बातें होती हैं। जैसे आप अगर किसी की चुगली करोगे कि ये ऐसी है, ये वैसी थी, तो it means what you are doing, you are talking about someone, okay, you are criticising about someone, but आप किसी टेंस में बात कर रहे हो, ठीक है, या तो अभी के समय में बात कर रहे हो, या तो अभी के समय में, या तो गुजरे हुए समय में, या तो आने वाले समय में, ठीक है। तो उसी तरीके से तीन तरह के टाइमिंग होते हैं जो आप लोगों को भी पता है, जो है प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। अब इन प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में किस तरीके के हेल्पिंग वर्ब्स कौन से सब्जेक्ट के साथ आते हैं ये मैं आपको बताती हूँ। अब ये याद आपको रखना पड़ेगा, इसमें आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। रीज़न बिहाइंड दिस इज, ये इंग्लिश का सेंटेंस फ्रेम करने का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है।
और इसके बाद जो मैं एक्टिविटी शीट आपको दूंगी वो आपको सॉल्व भी करनी है, और जब एक्टिविटी शीट मैं सॉल्व करवाऊंगी वो वीडियो भी आपको देखना है। मैं टेलीग्राम पे सारे वीडियोस पहुंचाती हूँ जो भी आपको इंग्लिश सीखने के लिए ज़रूरी है। नहीं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन हिट कीजिए तो आपको वीडियोस खुद ब खुद मिल जाएंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए प्रेजेंट में कौन से हेल्पिंग वर्ब्स यूज़ किए होते हैं, ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया हुआ था कि प्रेजेंट टेंस में हम कौन से हेल्पिंग वर्ब्स यूज़ करते हैं। बट ये जो हेल्पिंग वर्ब्स हम यूज़ कर रहे हैं इनके साथ कौन से सब्जेक्ट यूज़ होते हैं ये मैंने आपको नहीं बताया था। तो प्रेजेंट टेंस में ये सारे हेल्पिंग वर्ब्स हमें यूज़ होते हैं, जैसे am, is, are, has, have, do, does. These are the helping verbs which we use in present tense. Okay, और ये पास्ट टेंस में यूज़ होते हैं, वेयरएज ये हमें फ्यूचर टेंस में यूज़ होते हैं। ठीक है, तो अब आपको ये सब समझने से पहले दो इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैंने आप लोगों को फर्स्ट वीडियो में बताई थी, ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, ध्यान से सुनना, मिस मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट है। दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बताई थी। फर्स्ट थी सिंगुलर, दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट प्लूरल। सिंगुलर का मतलब क्या होता है? सिंगुलर का मतलब है एक वचन और प्लूरल का मतलब है अनेक वचन, मतलब बहुवचन। तो सिंगुलर के कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं जो सिंगुलर के हेल्पिंग वर्ब के साथ लगते हैं, वेयर एज प्लूरल के कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं जो प्लूरल के हेल्पिंग वर्ब्स के साथ लगते हैं। तो सिंगुलर के हेल्पिंग वर्ब्स के सब्जेक्ट कौन से हैं? जो एक ही है, ठीक है, एक लड़का, एक लड़की, किसी एक जगह का नाम, ठीक है, एक इंसान, एक वस्तु, एक जानवर, मतलब कोई एक है तो सिंगुलर, बहुत सारे हैं तो प्लूरल। ठीक है, अब जैसे मैं आप लोगों को बोलूँगी एम, एम किसके साथ लगता है ये तो हम सबको पता है, एम जो है वो आई के साथ, I am, I am का कॉम्बिनेशन होता है। ठीक है, तो हेल्पिंग वर्ब आई के साथ, हेल्पिंग वर्ब एम के साथ सब्जेक्ट कौन सा यूज होता है, आई, ये कॉम्बिनेशन है। दूसरा इज जो है वो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब है, प्रेजेंट टेंस का सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब है। तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब्स जो होते हैं वो एक लड़का जिसे हम ही बोल सकते हैं, एक लड़की जिसे हम शी बोल सकते हैं, कोई एक वस्तु जिसे या जानवर जिसे हम इट बोल सकते हैं, और नेक्स्ट है कोई एक इंसान का नाम जिसे हम, या किसी जगह का नाम या किसी वस्तु का नाम, तो वो हम क्या बोल सकते हैं, नेम। तो ही, she, it और नेम, ही, she, it और नेम, ये जो है वो सिंगुलर सब्जेक्ट्स है। तो सिंगुलर सब्जेक्ट्स इसके साथ आता है। ठीक है, जैसे he is, आप ही आर नहीं बोलोगे, he is. ठीक है, ये सब आपको याद रखना है। दे, we, you, जब बहुत सारे लड़के या बहुत सारी लड़कियां होती हैं तो तब हम ही या शी नहीं बोलते, तब हम वे बोलते, हिंदी में वे, अगर हम उसको इंग्लिश ट्रांसलेट करेंगे तो T H E Y they. Okay, तो दे, वी मतलब हम, हम में एक से ज़्यादा लोग आते हैं तो प्लूरल है, आर के साथ आएगा। यू, अब यू जो है वो सिंगुलर भी है और प्लूरल भी है, तो यू आर आप लिख सकते हो। मतलब अगर मुझे आपके बारे में बात करनी है तो भी मैं यू बोलूँगी, अगर आपके साथ कोई और भी बैठा हुआ है और मुझे आप दोनों के बारे में बात करनी है तो भी मैं क्या बोलूँगी, यू। ठीक है, आई बात समझ में? आगे बढ़ते हैं। हैज़ और हैव ये भी प्रेजेंट टेंस के हेल्पिंग वर्ब है, दोनों प्रेजेंट टेंस में आते हैं। अब प्रेजेंट टेंस में हैज़ कब आता है और इज़ कब आता है ये हम नेक्स्ट लेक्चर में सीखेंगे। पहले आप कॉम्बिनेशन सीख लो, कौन से वर्ड के साथ, कौन से हेल्पिंग वर्ब के साथ कौन सा सब्जेक्ट आता है या कौन से सब्जेक्ट के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब आता है। समझ में आई बात? देखिए, ही, she, it और नेम। अब ही, she, it, name ये सब सिंगुलर है तो हैज़ के साथ सिंगुलर आता है। ओके, देन हैव के साथ प्लूरल आता है, they, we, you, I. Plural में यही है दे, वी, यू. आई जो है वो एक्सेप्शनल है, आई के साथ कभी हैज़ नहीं आता है, भले ही आई आप एक इंसान अपने लिए यूज़ करते हो तो आई के साथ आप कभी भी हैज़ नहीं लिख सकते, I have. Okay, do present tense का हेल्पिंग वर्ब है, आई, दे, वी, जिसमें प्लूरल आता है। ठीक है, दे डू नॉट, आप कभी भी शी डू नॉट नहीं लिख सकते, they do not. Okay, whereas does जो है वो सिंगुलर में आता है। ठीक है, डू प्लूरल के लिए यूज होता है, डज सिंगुलर के लिए, ही, शी, इट और नेम। ओके, पास्ट टेंस के लिए यूज किए जाने वाले हेल्पिंग वर्ब्स हैं was, were, did, had. Was again singular, ठीक है, ही, शी, इट और name. Were plural, you, they, we. Okay, next is had. आप हैड जो है वो पास्ट टेंस में सिंगुलर के लिए भी यूज कर सकते हो, प्लूरल के लिए भी, जैसे I had, they had. Okay, अब आपको ये कंफ्यूजन होगा कि ये सब पास्ट टेंस में है, तो अगर मुझे पास्ट टेंस में बात करनी है तो मैं कौन सा यूज करूंगी, ये मैं आप लोगों को नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगी। अब ये क्लास थ्री के बाद मैं एक कॉम्बो लेने वाली हूँ जिसमें class1 2 3 मैं रिवीजन करवाने वाली हूँ ज़्यादा एग्जाम्पल्स के साथ, ताकि आपको ज़्यादा समझ में आए। तो ये क्लास देखने के बाद आप मेरे उस क्लास का वेट करना। ओके, आगे बढ़ते हैं। डिड, डिड भी सब सिंगुलर प्लूरल, प्लूरल सबके साथ डिड लगेगा। जैसे अगर एक लड़की के लिए मैं बोलूँ शी डिड नॉट, तो मैं बहुत सारी लड़कियों के लिए भी बोल सकती हूँ दे डिड नॉट. ओके, आगे बढ़ो।
फ्यूचर, फ्यूचर में दो हेल्पिंग वर्ब्स हैं, विल एंड शैल। विल सब ज़्यादातर विल ही यूज़ होता है। कुछ ऐसे केसेस हैं जहाँ पे आप शैल यूज़ करते हो। अब वो कौन से केसेस हैं जहाँ पे आप शैल यूज़ करते हो? जब आपको कोई क्वेश्चन पूछना रहता है, जब आपको फ्यूचर के लिए कोई क्वेश्चन पूछना रहता है, शैल आई, क्या मैं कर सकती हूँ, शैल आई, तो आप ये, अ, ओके कर सकती हूँ के लिए you can use can, but आप पूछते हो ना कि कोई अगर सपोज कोई काम कर रहा है तो शैल आई, ओके, तो वो शैल आई क्या है, क्वेश्चन है, क्या मैं करूँ, तो वो क्वेश्चन है। तो क्या है, ये शैल यूज़ किया हमने। बहुत सारे ऐसे प्लेसेस हैं और, अ, जहाँ पे विल के जगह पे शैल आता है, मतलब विल ना यूज़ करके शैल आता है। अब वो कौन से प्लेसेस है और क्या रीज़न है उसका, तो मैं आप लोगों को एक रीज़न बता रही हूँ। जब आप फ्यूचर की किसी बात के लिए, जब आप फ्यूचर की किसी बात के लिए बहुत ज़्यादा श्योर रहते हो तब आप विल यूज़ करते हो। पर अगर आप फ्यूचर की किसी बात के लिए श्योर नहीं हो तब आप क्या यूज़ करोगे, शैल। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप फ्यूचर के किसी बात के लिए, जैसे अगर आज मैं बोलूँ कि मौसम देख के मुझे हंड्रेड परसेंट या नाइन्टी नाइन परसेंट श्योर है कि बारिश होने वाली है, तो मैं क्या बोलूँगी, इट विल रेन टुडे। अगर मैं श्योर नहीं होऊँगी, मुझे ऐसा लगता है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस है या फोर्टी सिक्सटी चांसेस है, तो उस केस में मैं क्या करूँगी, शैल यूज़ करूँगी, विल यूज़ नहीं करूँगी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में फर्स्ट, सेकंड और थर्ड का कॉम्बो लेके ज़्यादा एग्जाम्पल्स के साथ सिखाने वाली हूँ। बट उससे पहले फर्स्ट लेक्चर में या सेकंड क्लास में और थर्ड क्लास में, इन तीनों क्लासेस में मैंने क्या पढ़ाया है ये आपको नोटबुक में लिखा होना चाहिए और आपको समझना चाहिए और याद होना चाहिए। ओके, तो ये class1, class2, क्लास 3 के बाद हम मिलते हैं, आप ये देख लो, हम मिलते हैं अगले वीडियो में जहाँ पे मैं कॉम्बो सिखाने वाली हूँ। ओके, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये समझ में आया होगा। Thank you so much for watching.